हनुमान का जन्म हिंदू कैलेंडर के अनुसार चैत्र माह के शुकल पक्ष की पूर्णिमा तिथी को हुआ था। हनुमान की इस दिन विशेश पूजा अर्चना करने का विधान है। हनुमान जयन्ती का महत्व जिन लोगों पर शनी की अशुब दशा चल रही है। वे यदि हनुमान जयन्ती पर व्रत रखे तो उनके शनी के दोश दूर होते हैं और कश्टों से मुक्ति मिलती है। मान्यकता है कि इस दिन पूजा अर्चना करने वाले को बजरंग बली हर रोग और दोश से दूर रखते हैं और हर प्रकार के संकट से रक्षा करते हैं। जीवन में कश्टत दूर होते हैं और सुक शान्ती की प्राप्ती होती हैं। हनुमान जयन्ती दो हजार तेईस आसन पर बैठ करके हनुमान जी का ध्यान करें और संकट मोचन हनुमान का पाठ करें। संकट मोचन हनुमान का पाठ करने से पहले वीर हनुमान जी का पूजन क उनको अक्षत, लाल फूल, धूप, दीप, गंध, माला, फल, आधी अर्पित करें, फिर बूंदी के लड़ू या गुड़ चने का भोग लगाएं.